हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। डेली न्यूज़ के साथ एक नए टॉपिक लेके आए हैं और आज का टॉपिक है AUKUS ALLIANCE। ठीक है दोस्तों, अभी क्या हुआ क्या है, हमारे जो ये आप गणमान्य देख सकते हैं यूएसए, यूके और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है जी, ये हमारे जो गणमान्य लोग हैं इन्होंने एक अलायंस बनाई है जिसका नाम दिया है ऑकस। तो इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि इसके रेमिफिकेशंस क्या है कि वर्ल्ड में हो क्या रहा है। देखिए, अब head of the government of Australia, UK और यूएस, ठीक है जी, इन्होंने अनाउंस किया है formation of trilateral security pact जिसका नाम होगा ऑकस। ऑब्वियसली नाम से उठाया है ए यू एस, ऑकस, ठीक है। तो अब ये हमारे, आप कमेंट सेक्शन में बताइए इन तीनों का नाम क्या क्या है, ठीक है। बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी है, आपको पता होना चाहिए इन सब का नाम क्या है। तो इन्होंने ऑकस बनाया। अब बनाया क्या है, अब देखिए ये तीनों जो नेशंस हैं ये already allied to each other है। अलाइड का मतलब क्या होता है, कहीं ना कहीं इनकी इन्वॉल्वमेंट जो है गवर्नमेंट की कहीं ना कहीं डिफेंस के हिसाब से है ही, ठीक है जी, इन वन अदर वे और अदर, ठीक है जी। जैसे कि यूएस और यूके जो है वो नेटो अलायंस है, ठीक है जी, ठीक है। नेटो अलायंस की फुल फॉर्म बताइए आप कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ये एनसीईआरटी के बेसिक्स हैं, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूएसए जो है वो भी एंजस पैक्ट से जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब एंजस पैक्ट क्या है, एंजस पैक्ट जो है 1951 में एक ट्रीटी साइन हुई थी, ठीक है जी, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन सिक्योरिटी से रिलेटेड था और 70 साल पुरानी है, ठीक है। तो इन सब की अलायंस तो है ही, लेकिन अब इसमें कुछ ऐसे देश हैं वो जो छूट भी गए हुए हैं, ठीक है जी। लेकिन साथ में अभी ये एक और भी है कि ये जो तीन मेंबर्स कंट्री हैं ये फाइव आईज जो आपकी इंटेलिजेंस अलायंस है उसके भी पार्ट हैं, ठीक है जी। फाइव अलायंस इंटेलिजेंस अलायंस क्या क्या है, इसमें देखिए कौन कौन से कंट्री हैं, कनाडा, यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया और आपका न्यूजीलैंड, ठीक है जी। अब ये फाइव इंटेलिजेंस अलायंस क्या है, इसमें ये क्या है कि ये कंट्रीज जो है पार्टीज़ हैं मल्टीलेटरल एग्रीमेंट यूके यूएसए की, और इसमें एक ट्रीटी भी हुई है joint cooperation in signals intelligence, ठीक है जी। मतलब आप एक दूसरे को सिग्नल्स देंगे, ठीक है। सिग्नल्स क्या होता है बेसिकली आपकी कम्युनिकेशन, ठीक है जी। कम्युनिकेशंस जो होती हैं, चाहे फिर वो आपकी एयर हो, चाहे फिर वो लैंड टू एयर हो, या आपकी जितने भी सपोर्ट चाहिए उसके लिए सिग्नल्स देंगे, ठीक है। अब देखिए, लेकिन इसमें क्या क्या रह गया हुआ है, कौन कौन से हैं, कनाडा नहीं आया है, ठीक है जी, न्यूजीलैंड भी नहीं आया हुआ है, और यही थोड़ा सा अटपटा भी हो गया। देखिए इंडिया, जापान, न्यूजीलैंड और फ्रांस जो है उसको एक्सक्लूड किया गया है इस नई ग्रुपिंग से, ठीक है। अब देखिए इंडिया, न्यूजीलैंड, फ्रांस, जापान, इनका जो है एक्सरसाइज मलाबार से काफ़ी ज़्यादा इन रिलेशन है। मलाबार में तो तो है ही, ठीक है। और साथ में आप देख सकते हैं कि ये छोटे मोटे कंट्रीज़ तो है नहीं, काफ़ी बड़े कंट्रीज़ हैं और डिफेंस में काफ़ी ज़्यादा इनका रोल रहता है। अब इनको दूर रखा है तो ये एक थोड़ा सा अटपटा था। और इसका तो मतलब फ्रांस ने क्या है, इसने तो प्रोटेस्ट भी करा है, इन्होंने अपने यूके से सारे के सारे एम्बेसडर्स को वापस बुला लिया हुआ, ठीक है। तो उस तरीके से जा रहा है। और आप देखें कि यूके भी थोड़ा सा मतलब नोटोरियस होता जा रहा है। अभी देखिए रिसेंटली क्या हुआ है कि वैक्सीनेशन से भी रिलेटेड कुछ हुआ है कि इंडिया के जितने भी मतलब कुछ कंट्रीज़ के नाम हैं जिसमें कि इंडिया, यूएई, जॉर्डन वगैरह हैं, उनके कंट्रीज़ को बोला है कि आपने जो वैक्सीनेशन कराई हुई है, ठीक है, वो वैक्सीनेशन हम वैक्सीनेशन मानेंगे नहीं और आपको टेन डेज़ का क्वारंटीन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब यूके तो अपनी ही धुन में सवार हुआ है। लेकिन अब coming back to the topic कि इंडिया, जापान, न्यूजीलैंड और फ्रांस को बाहर रखा हुआ है, ठीक है, इस ग्रुपिंग से, जो कि एक ठीक बात नहीं है। अब हो क्या रहा है, ये किस चीज़ के लिए हो रहा है? अब ये चाइना के लिए हो रहा है। देखिए बेसिकली आपको पता है चाइना की हेजिमनी जो है मिलिट्री कैपेसिटी जो है बढ़ती जा रही है। और देखा कि साउथ चाइना सी में, ये जो आपका साउथ चाइना सी है, देखिए आपका एरिया में दिया हुआ है थाईलैंड वगैरह में, और इसमें काफ़ी ज़्यादा क्लेमेज करते हैं बाकी कंट्रीज़, लेकिन चाइना की हेजिमनी यहाँ पे है। तो देखिए वो अब अपनी नेवी की कैपेसिटी बढ़ा रहा है चाइना, ठीक है, और अपनी बाकी कैपेसिटी भी बढ़ा रहा है। और आपको पता ही है कि चाइना सबके लिए सिरदर्दी बना ही हुआ है, चाहे वो यूएसए हो, फिर चाइना मतलब आपका जापान हो, सब देशों के लिए सिरदर्दी है। तो ये बेसिकली आपका क्या है, इसको टैकल करने के लिए। और तो चाइना जो है इसको क्या कह रहा है, चाइना का जो स्टेटमेंट है वो कह रहा है कि दिस इज़ नॉट गुड, ठीक है जी, मतलब वो भी प्रोटेस्ट कर रहा है, ठीक है। तो अभी हमने देखा कि ये एक अलायंस बनी हुई है, ठीक है, और ये बेसिकली बनी किसके लिए, चाइना को टैकल करने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की डेली न्यूज़, ठीक है जी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है अभय। अगले डेली न्यूज़ के साथ जल्द ही मुलाकात होगी, तब तक के लिए शब खैर, टेक केयर, बाय बाय।